Hello everyone, welcome back to my channel, this side Siddhi. And आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ जितने भी स्टूडेंट ने IGNOU MA history first year के स्टूडेंट हैं और यहाँ पर आप सभी को एक डाउट है कि मैम आपके अभी तक MHI 106 और 107 की बुक नहीं आई है और यहाँ पर अब हमारे एग्ज़ाम भी है जो कि अभी आपके जून 2024 में, तो हम क्या करें, कैसे पढ़ें। तो आज की क्लास में मैं आप सभी को यही बताने वाली हूँ कि अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, कहाँ से पढ़ सकते हो। तो उसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहिएगा क्योंकि आप सभी के मैक्सिमम स्टूडेंट के डाउट है, बहुत सारे स्टूडेंट ने ये मैसेज किया और यहाँ पर, तो इसीलिए आज की वीडियो आप सभी के लिए और आशा करती हूँ कि ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रही होगी और होगी भी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना और, और दूसरे भी आपके स्टडी ग्रुप्स में शेयर करना ताकि और भी स्टूडेंट्स की हेल्प हो सके। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जितने भी स्टूडेंट ने यहाँ पर जून 2023 में एडमिशन लिया था, आप लोगों का अभी एग्ज़ाम है जून 2024 में, राइट। और यहाँ पर मैक्सिमम स्टूडेंट को MHI 101, MHI 102, 104 और 105 की बुक जो है सबको प्रोवाइड IGNOU ने कर दी है। बट सबको डाउट है कि मैम MHI 106 और 7 की बुक तो आई नहीं है, तो हम इसके एग्ज़ाम कैसे देंगे, उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो देखो यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, ठीक है। वो दो ऑप्शन क्या है वो सब कुछ मैं आपको बताने वाली हूँ। पहले तो यहाँ पर ये देखो MHI 101, 2, 4 और 5 की बुक तो आपके पास है, तो आप इसके एग्ज़ाम दे सकते हो। रही बात MHI 106, 107 की, तो यहाँ पर मैंने आपसे पहले भी कहा था कि IGNOU के भरोसे आपको बैठना नहीं है कि वो आपको सारे बुक प्रोवाइड करते हैं, ऐसा कंपलसरी नहीं होता है। हमेशा वो कुछ ही बुक्स प्रोवाइड करते हैं, कुछ प्रोवाइड नहीं करते हैं। तो आप इस भरोसे बैठोगे कि IGNOU का सोर्स से आप लोग अपने एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे तो तो इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो सबसे पहले आप, जैसे कि मैंने आपको क्या बताया कि आपके पास यहाँ पर दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये हो सकता है कि आप लोग अभी जून में एग्ज़ाम ना दे करके MHI 106 और 107 का आप लोग यही एग्ज़ाम दिसंबर 2024 में भी IGNOU जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाता है, तब भी आप ये दो सब्जेक्ट के एग्ज़ाम दे सकते हो। इससे आपके रिज़ल्ट पर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ने वाला है और ना ही आपकी कोई डिग्री पे पड़ेगा, ठीक है। तो पहले तो ये आप लोग ये कर सकते हैं, लेकिन आप में से कुछ ऐसे होंगे जिन्हें जून में ही पूरे ऑल सिक्स सब्जेक्ट के एग्ज़ाम देने ही देने हैं, तो उनको क्या करना है वो भी देखो। तो पहले तो आपको क्लियर हो गया कि आप अभी ये वाला एग्ज़ाम स्किप कर सकते हो, बेशक आप सभी ने एग्ज़ाम फॉर्म फिल भी किया होगा।
आप में से कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने MHI 106, 107 के जो यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म है टू हंड्रेड रुपीज़ पे भी कर दिया होगा, बट कोई बात नहीं, अगर आपने एग्ज़ाम फॉर्म फिल कर दिया है तो भी आप अपने एग्ज़ाम को स्किप कर सकते हो। दिसंबर में आप लोग ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट की एग्ज़ाम की प्रिपरेशन नहीं होती है तो आप लोग अभी अपने एग्ज़ाम को स्किप करके नेक्स्ट जब एग्ज़ाम होता है तब भी दे सकते हो। तो ये मैं आपके मैक्सिमम PAID Classes वाले स्टूडेंट को भी यही सजेस्ट करती हूँ और आपको भी, क्योंकि यहाँ पर अगर आपके किसी भी सब्जेक्ट में बैक आए या फिर कम मार्क्स आए तो उससे अच्छा है कि आप वो एग्ज़ाम ना दे करके नेक्स्ट टाइम जब IGNOU Exam कंडक्ट कराता है तब दे सकते हो। आपको ये बात ऑलरेडी पता है कि साल में दो बार IGNOU Exam कंडक्ट करता है, एक तो आपके जून में और दूसरा आपके दिसंबर में, ठीक है। तो जून वाले स्टूडेंट अगर एग्ज़ाम नहीं दे पा रहे ऑल सब्जेक्ट के तो आप लोग दिसंबर में दे सकते हो, और अगर जो स्टूडेंट दिसंबर में एग्ज़ाम नहीं दे पाते तो आप लोग जून में दे सकते हो, राइट। क्योंकि आप सभी को पता है कि मास्टर तो वैसे हमारी टोटल दो साल की होती है, लेकिन आपको इसको कंप्लीट करने की फोर ईयर की वैलिडिटी दे रखी है, तो इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। एग्ज़ाम फॉर्म आपने फिल किया हो या ना किया हो तब भी आप लोग इस एग्ज़ाम को स्किप करके दिसंबर में दे सकते हो, ठीक है। पहला ऑप्शन तो ये है, बट चलो बहुत सारे स्टूडेंट को ये ऑप्शन अच्छा नहीं लग रहा होगा क्योंकि यहाँ पर उनको कि हमें तो सारे सब्जेक्ट्स के देने हैं, तो उसके लिए क्या करना है आइए चलिए देखते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को लाइक शेयर करो ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो सके, और चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि आगे आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की अपडेट आप सभी को मिलते रहे। इन सारे सब्जेक्ट के ऑलरेडी मैंने यूट्यूब पर इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए हैं, जिसमें मैंने आपके ऑल सिक्स सब्जेक्ट के यानी 2016 से लेकर के 2023 तक अभी तक एग्ज़ाम में किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सब मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जा करके चेकआउट कर सकते हो, अदरवाइज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो एक एक सब्जेक्ट की बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात करूंगी MHI106 की। उसके लिए आपको क्या करना है, गूगल पे जाना है और गूगल पे जा करके जैसे कि आपको पता है MHI06 को सेलेक्ट करना है, ठीक है। जीरो सिक्स और जीरो सिक्स जैसे कि आपको पता है कि पहले ये वाला subject ma history second year का हुआ करता था, तो ये वाली बुक डाउनलोड कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर देखो जो आपके पुराने सिलेबस में था MHI06 में, वही सेम चीज़ नए सिलेबस में भी है, उतने ही यूनिट्स हैं। आपके सिलेबस में MHI106 में कोई भी चेंजेस नहीं है।
MHI106 चाहे आपका MHI06, तो आप पुराने जो MHI06 की PDF है वहाँ से उस बुक को इंस्टॉल कर सकते हो और आप अपनी सारी चीज़ें वहाँ से क्लियर कर सकते हो। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन तो ये है कि आप लोग यहाँ से अपने इस चीज़ को डाउनलोड कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आपको यहाँ से सारे चैप्टर्स आप डाउनलोड कर सकते हो और ईजिली से पढ़ सकते हो। ठीक है, ये बात हो गई MHI106 की। MHI10 evolution of social structure in India through the ages, same चीज़ आपके हिंदी मीडियम में भी है, इंग्लिश मीडियम में भी है, दोनों बुक आपकी इस लैंग्वेज में प्रोवाइड है। ठीक है, तो आप लोग जो Second Year का MHI06 है उस वाली बुक को इंस्टॉल करके सारी चीज़ें वही पढ़नी है आपको, वो बुक आपके लिए सफिशिएंट है क्योंकि सेम चीज़ है। अदरवाइज़ आपको मेरे चैनल पर MHI06 की प्लेलिस्ट मिल जाएगी और अभी तक वहाँ पे किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं आप उन वीडियोस को जा कर के MHI06 की प्लेलिस्ट में चेकआउट कर सकते हो। तो एक बात तो आप सभी को क्लियर हो गई कि आपके MHI106 के लिए क्या करना है। MHI06 जो पहले Second Year के स्टूडेंट यहाँ पर उन्हें पढ़ना पड़ता था, अब ये First Year में कर दिया गया है। तो इनका जो सिलेबस है सब कुछ सेम है। तो यही बुक आप लोग या करके गूगल पे आप लिखेंगे, आपका जो भी मीडियम है उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी। बात आती है अदरवाइज़ अगर आप में से किसी को नोट्स लेना हो MHI06 के, तो यहाँ पर नोट्स भी अवेलेबल हैं। तो उसके लिए आप लोग WhatsApp नंबर पे 8882196980 पे कांटेक्ट भी कर सकते हो। तो ये नोट्स आपके Exam के लिए सफिशिएंट होगा। ठीक है, अब बात करते हैं MHI107 की। तो हमें जैसे कि पता है MHI105 और 107 ये दोनों ही बुक आपकी इंडियन इकोनॉमी यानी भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में। ठीक है, MHI5 की बुक तो सबके पास है। MHI105 में आप एंशिएंट और मेडिएवल की इकोनॉमी के बारे में पढ़ते हो। 107 में हम Modern History, आधुनिक भारत के बारे में, उसकी अर्थव्यवस्था के बारे में 107 में कवर करते हैं। बात करें कि 107 कहाँ से पढ़े, क्या करना है, अब आइए चलिए अब इसके बारे में बात करते हैं। तो इसी तरीके से आप सभी को क्या करना है, गूगल पे जाकर के MHI107 आप सभी देख रहे हो, तो ई ज्ञान कोश पे आपको ये बुक जो है यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो आप लोग इस पर क्लिक कर सकते हो, तो यहाँ पर आपको अपनी बुक भी प्रोवाइड हो जाएगी। ठीक है, जैसे MHI06 की हुई थी इस तरीके से। बट अभी हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर इनकी साइट पे कोई इंटरनल सिस्टम में यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, एरर दिखा रहा है। तो यहाँ पर आप में भी बाद में ये ठीक हो जाएगा। बट अगर आपके पास वो भी टाइम नहीं है तो क्या करना है, उसके लिए भी मेरे पास आप सभी के लिए सॉल्यूशन है। क्योंकि यहाँ पर इस लिंक से तो अभी आपकी बुक जो है आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, तो किस तरीके से करना है नेक्स्ट हम इसकी बात करते हैं।
तो स्टूडेंट आप सभी को यहाँ पर क्या करना है कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मैंने टेलीग्राम चैनल प्रोवाइड किया है, उसको ज्वाइन करना है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो दो टेलीग्राम चैनल है, एक आपका फॉर डाउट एंड क्वेरी और दूसरा पीडीएफ के लिए। वैसे तो आपको ये दोनों ही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, बट मैं आपको MHI106 और 107 की जो बुक की पीडीएफ है वो पीडीएफ वाले चैनल पे प्रोवाइड करूँगी। उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दोनों में मिल जाएगा। तो आप लोग उस बुक को वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, क्योंकि देखो MHI106 में मैंने आपको बता दिया। देखो 107 में तो ऑब्वियस है कि यहाँ पर आपके कुछ नए नए चैप्टर्स ऐड हुए हैं, तो यहाँ पर अभी आपको उसको पढ़ने में समझने में टाइम लगेगा और आपके पास इतना टाइम है नहीं। 106 में तो चलो पुराने ही सिलेबस है, उस पर कोई भी चेंजेस नहीं आए, जितने चैप्टर पहले थे अभी भी उतने ही हैं, वो सब कुछ आपको करना है। तो MHI106 यानी 106 की प्लेलिस्ट मेरे चैनल पर मिल जाएगी, वो सारी वीडियोस आप लोग देख लेना कि उसमें इंपॉर्टेंट क्या है क्या नहीं, और अब तक किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए ऑलरेडी मैंने बताया। MHI107 की मैं पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगी, तो उसके लिए आपको मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। और अभी भी आपको कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप WhatsApp group का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो आप उन ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं बुक की पीडीएफ हिंदी इंग्लिश मीडियम में अपलोड कर दूंगी। अभी यहाँ पर इंग्लिश मीडियम है, हिंदी मीडियम भी जल्द ही मेरे आपको टेलीग्राम चैनल पर अपलोड मैं कर दूंगी। तो अभी तक जो भी स्टूडेंट मेरे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं, जिन्होंने नहीं ज्वाइन किया है, कर लेना। बाकी आपको इन सारे सब्जेक्ट के नोट्स एंड क्लासेस चाहिए तो दोनों ही अवेलेबल है। तो आप लोग उसके लिए क्या कर सकते हैं कि आप लोग WhatsApp नंबर है 8882196980 पर कांटेक्ट कर सकते हैं और बाकी की अपडेट ले सकते हैं। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, मैंने आपको दोनों ही ऑप्शन बता दिए। अगर आपको इससे रिगार्डिंग अभी भी कोई डाउट क्वेरी है तो आप कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, नहीं तो आप ये WhatsApp नंबर है यहाँ पर भी अपने डाउट को पूछ सकते हो, ठीक है। या तो आप एग्ज़ाम मत दो, दिसंबर में दे सकते हो, स्किप कर सकते हो, चाहे आपने एग्ज़ाम फॉर्म फिल किया हो चाहे नहीं। या तो मैं आपको इन दोनों बुक की पीडीएफ जो है प्रोवाइड कर दूंगी, आप वहां जा कर के वहां से पढ़ सकते हो और अपने एग्ज़ाम को जा कर के दे सकते हो। क्लियर हो गया? उसके लिए टेलीग्राम चैनल सभी ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी को बताया। और हो सके तो दोनों ही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, अदरवाइज आप में से कई ऐसे होंगे कि मैम हमें पीडीएफ मिली नहीं, तो ये सब कुछ डाउट। इससे अच्छा है कि दोनों ही टेलीग्राम चैनल आप सभी ज्वाइन कर लेना। क्लियर हो गया? अगर अभी भी आपको इससे रिगार्डिंग कोई डाउट होगा तो आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं। आशा करती हूँ आपको आज की वीडियो हेल्पफुल रही होगी। और आप में से बहुत सारे स्टूडेंट जो इससे रिगार्डिंग सबको बहुत परेशान थे कि मैम नेक्स्ट मंथ एग्जाम में बुक नहीं है, कहाँ से और कैसे पढ़े, तो मैंने आपको सारे ऑप्शन बता दिए।
या तो आप सभी एग्ज़ाम को स्किप कर सकते हैं, या आप मेरे जो PAID Classes के नोट्स और क्लासेस है वो ले सकते हैं, या फिर इन दोनों की बुक की पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दूंगी, वहाँ पर जाकर के आप लोग इसको पढ़ सकते हो। ओके, चलिए मैं आपको एक पीडीएफ के कुछ यूनिट्स दिखा देती हूँ ताकि आप देख सकोगे कि आपके यहाँ पर किस तरीके की जो बुक्स है यहाँ पर मेंशन है। तो आप सभी देख सकते हो कि यहाँ पर मेरे पास MHI107 की बुक की मैंने पीडीएफ ओपन कर ली है। तो आपकी history of Indian economy part 2 है। तो यहाँ पर आपके इस तरीके की मैं आपको सारी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर देखने को मिलेगी। तो IGNOU ने ऑलरेडी आपकी बुक जो है यहाँ पर अपलोड कर दी है और आपका ये कंप्लीट सिलेबस है। सिलेबस भी आपको मेरे चैनल MHI107 की मैंने प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनाई है। MHI07 का क्या सिलेबस है इस पर मैंने ऑलरेडी आपको सब कुछ बता दिया है। तो ये यहाँ पर आप इस तरीके से सारे चैप्टर कर सकते हो। इंपॉर्टेंट चीज़ें जो भी चीज़ें, ये आपकी बुक है, ठीक है। तो बुक तो आपके पास आई नहीं, तो पीडीएफ के थ्रू आपका जो फर्स्ट चैप्टर है एटीन्थ सेंचुरी इन इंडियन हिस्ट्री, तो ये सारी चीज़ें करनी है। वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। ये क्वेश्चन आपके असाइनमेंट में भी आपको देखने को मिला होगा और एग्जाम में भी पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेस है, ठीक है। तो ये मैं आपको पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पर दे दूंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर इससे रिगार्डिंग अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट के थ्रू, नहीं तो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम हैंडल कहीं पर भी पूछ सकते हैं। सारे सोशल मीडिया का लिंक आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतने ही। आशा करती हूँ आपके अब सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे और अभी भी कोई डाउट है और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लो ताकि आगे IGNOU से रिलेटेड कोई भी अपडेट है उसके नोटिफिकेशन अपडेट आप सभी को मिलते रहे। तो इसी के साथ हम अपनी क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.